बॉलीवुड एक्ट्रेस Kangana Ranaut को उनके बेबाक अंदाज और बयानों के लिए जाना जाता है और अब उन्होंने ट्विटर के सीईओ जैक डॉर्सी के साल 2015 के एक ट्वीट को शेयर कर उन पर निशाना साधा है। दरअसल कंगना ने अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के ट्विटर अकाउंट को परमानेंट बैन करने पर रिएक्शन दिया है। आपको बता दें कि जैक डॉर्सी ने अपने एक पुराने ट्वीट में कहा था कि ट्विटर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ खड़ा है। इस पर रिएक्शन देते हुए कंगना ने ट्वीट किया है, नहीं, आप ऐसा नहीं करते हैं। इस्लामवादी मुल्क और चीनी प्रोपेगेंडा ने आपको पूरी तरह खरीद लिया है। आप सिर्फ अपने फायदे के लिए स्टैंड लेते हैं। आप दूसरे के विचारों के प्रति बेशर्मी से असहिष्णुता दिखाते हैं। आप अपने लालच के प्रति एक गुलाम के सिवाय कुछ नहीं है। फिर से ऐसा विचार ना करें, ये बहुत ही शर्मनाक है। बता दें कि इससे पहले कंगना ने महिलाओं पर अत्याचार करने वाले लोगों के खिलाफ कड़ी सजा तय करने की मांग की थी। एक्ट्रेस ने कहा था कि भारत में भी सऊदी अरब की तरह सजा तय होनी चाहिए और महिलाओं का उत्पीड़न करने वाले लोगों को चौराहे पर लटका देना चाहिए। भोपाल में मीडिया से बात करते हुए कंगना ने कहा, बहुत से लोग हिम्मत ही नहीं कर पाते हैं कि वो अपने साथ हुए उत्पीड़न के बारे में बताएं। आपको हम बता दें कि कंगना ने कहा कि लोगों के चुप रहने की एक वजह हमारे दकियानुसी कानून भी है। सबसे बड़ी समस्या ये है, हमारे यहाँ लंबे समय तक फाइलें चलती रहती हैं। पीड़ितों को सालों तक अपने साथ हुए उत्पीड़न के बारे में बताना पड़ता है। और उन्होंने कहा कि जब तक हम सऊदी अरब जैसे कुछ उदाहरण पेश नहीं करेंगे तब तक इस तरह की घटनाओं को रोका नहीं जा सकेगा। उन्होंने कहा है कि हमें कम से कम 5 से 6 गैंगरेप के मामलों में इस तरह की सजा देनी चाहिए।
रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को जरूर।